आज हम बनाने जा रहे हैं एक बुक सेल्फ स्पीकर Enclosure और इसकी क्वालिटी बहुत ही हाई रहेगी। ये सीएनसी कट है तो आप समझ लीजिए कि पूरा मामला बहुत ही हाई क्वालिटी का रहने वाला है। थ्योरी और कैलकुलेशन से लेकर प्रैक्टिकल तक सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में मिलेंगी। हर ऑडियो फाइल की ये तमन्ना होती है कि उसके पास एक अच्छा स्पीकर का पेयर हो, जिससे वो हाई क्वालिटी की ऑडियो सुन सके। और ये चीज़ें इंडिया में बहुत मुश्किल हो जाती हैं, क्योंकि नॉन ब्रांडेड में यहाँ पे क्वालिटी आइटम्स अवेलेबल नहीं है। ब्रांडेड बुक सेल्फ स्पीकर तो अवेलेबल है, लेकिन उनका प्राइस हमारे बजट के बाहर है। इसीलिए मैंने सोचा कि क्यों ना आपको एक बढ़िया क्वालिटी का बुक सेल्फ स्पीकर बना के दिखाया जाए, जिससे आपके पैसे की भी सेविंग हो और आपको हाई क्वालिटी का ऑडियो भी सुनने को मिले। कोई भी स्पीकर अगर हम इंडिया में बनाना चाहते हैं तो हमारे साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि स्पीकर ड्राइवर हम कहाँ से खरीदें, क्योंकि स्पीकर ड्राइवर तो बहुत सारे इंडिया में अवेलेबल हैं, ब्रांडेड और नॉन ब्रांडेड दोनों ही। ब्रांडेड के साथ मैंने आपको बताया कि वही प्रॉब्लम आती है, बहुत ज़्यादा कॉस्ट हमारी हो जाती है तो फिर हम अफोर्ड नहीं कर पाते। और नॉन ब्रांडेड के साथ ये प्रॉब्लम आती है कि उसका कोई पैरामीटर हमको नहीं मिलता है और बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी नहीं मिलती है। तो लकीली एक नई वेबसाइट लॉन्च हुई है। इस वेबसाइट का नाम है Doogesound dot com. Indian home users के बीच में बहुत ही पॉपुलर है साउंड किंग ब्रांड, तो उनकी ही ये वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर आपको do it yourself speaker box, speaker enclosure बनाने के लिए सारी चीज़ें मिलती हैं। तो इस वेबसाइट का फ्रंट लुक कुछ इस तरीके का है। देखिए सारे बुफर्स अवेलेबल हैं, डिफरेंट डिफरेंट ट्वीटर्स अवेलेबल हैं, डिफरेंट क्रॉसओवर नेटवर्क प्लेट, उसके अलावा स्पीकर टर्मिनल्स और ये एकॉस्टिक फॉर्म भी अवेलेबल है जो कि बहुत ही रेयरली मार्केट में मिलती है। और सबसे बड़ी बात, ये सिल्क डोम ट्विटर्स जो कि मार्केट में बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला कि आपने कहाँ से लिया है, कहाँ से लेते हैं। इस वेबसाइट पे सिल्क डोम ट्विटर के बहुत सारे वेरिएंट अवेलेबल हैं। जो प्रोजेक्ट हम बनाने जा रहे हैं उससे रिलेटेड ड्राइवर्स और सारी एक्सेसरीज भी मैंने इसी वेबसाइट से ली है। और इस वेबसाइट से अगर आपको सामान ऑर्डर करना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना Coupon Code दिया हुआ है, आप वो Coupon Code अप्लाई करेंगे तो आपको 5% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो अगर आपको इस तरह की एक्सेसरीज लेनी है, स्पीकर, ड्राइवर, ट्विटर वगैरह, तो आप इस वेबसाइट को विजिट कीजिए और ब्राउज़ कीजिए और जो भी चीज़ें हैं वो आप ऑर्डर कर सकते हैं। ये, ये स्पीकर मैंने यहाँ से लिया है जिसको मैं यूज़ करने वाला हूँ अपने प्रोजेक्ट में। ये 6.5 इंच का स्पीकर है और जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जो वेबसाइट है उस पर जो भी ड्राइवर्स हैं, जो भी स्पीकर्स हैं, उन सारे के पैरामीटर्स दिए हुए हैं। ऐसा नहीं है कि स्पीकर दिया है और उसका डेटा वगैरह गायब है, जैसे कि ज़्यादातर लोकल मैन्युफैक्चरर्स के साथ होता है। 6.5 इंच का मिड बेस का वूफर है ये और इसका कंस्ट्रक्शन आप देख रहे हैं काफ़ी खूबसूरत है। और ये पॉलीप्रोपाइलिन का रिंग इसके ऊपर लगा है, फॉर्म की रिंग नहीं लगी है जो कि थोड़ी कमज़ोर होती है फॉर्म वाली। और इसकी जो कोन है वो भी पेपर की है, अंदर से आप देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कोटेड पेपर है ताकि वेदर प्रूफिंग हो जाए। और इसकी बैस्केट भी आप देख रहे हैं ब्लैक कलर की है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है। और बैक साइड में आपको दिखा देता हूँ, देखिए इसका मॉडल है DE60C-02। और इसके साथ में मैं एक सिल्क डोम Tweeter यूज़ करने वाला हूँ। आप जानते हैं कि सिल्क डोम Tweeter बहुत ही आराम से मार्केट में अवेलेबल नहीं होता है, बट इस वेबसाइट पे बहुत ही अच्छे से अवेलेबल है और बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। एक सिल्क डोम Tweeter भी मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैं इसके साथ यूज़ करने वाला हूँ।
तो आपको फिनिशिंग से पता चल गया होगा कि इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मैग्नेट भी इसका अच्छा है। और मॉडल नंबर देखिए D E zero twenty C zero five eight ohm, twenty watts का ये Tweeter है और पचास वाट का ये वूफर है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हम एक बुक सेल्फ स्पीकर तैयार करेंगे। फिजिकल डायमेंशंस वेरीफाई कर लेते हैं। देखिए ये 6.5 इंच का वूफर है, डेढ़ इंच का Tweeter है, मैग्नेट की रेडियस लगभग 10 सेंटीमीटर है, 18 एम एम है मैग्नेट की थिकनेस। जो सिल्क Tweeter है उसके मैग्नेट की थिकनेस 15 एम एम है और मैग्नेट का डायामीटर 68 एम एम है। जो कोबाल्ट यूज़ किया है इन्होंने, ये मटेरियल ये थोड़ा अलग टाइप का है, इसका ग्रेड अलग है। तो भले ही आपको ये इस तरीके का दिख रहा है, लेकिन मार्केट में जो अदर वूफर्स अवेलेबल हैं उससे बी एल यानी कि मैग्नेटिक पावर इस मैग्नेट की ज़्यादा है, इसलिए इसका रिस्पांस काफ़ी अच्छा रहेगा। इसके साथ ही हमें ज़रूरत पड़ेगी क्रॉसओवर नेटवर्क की, पैसिव क्रॉसओवर नेटवर्क। तो ये भी इसी वेबसाइट से मैंने मंगाया है। आप देख रहे हैं ट्वेल्व डी बी का पैसिव क्रॉसओवर नेटवर्क है। काफ़ी बढ़िया दो कॉइल्स लगी हुई हैं और कुछ ये नॉन पोलर कैपेसिटर लगे हुए हैं। उसके साथ ही में इसमें एक स्विच भी लगा हुआ है। वैसे तो अगर आप एक स्टैंडर्ड साउंड चाहते हैं तो इसको जीरो डी बी पे रखना है, लेकिन फिर भी कई लोग का टेस्ट अलग होता है, जो थोड़ा ज़्यादा ट्रेबल चाहते हैं तो आप प्लस थ्री डी बी पर कर सकते हैं। एक्चुअली ये दो पीस है, यहाँ से ब्रेक करके हमें यूज़ करना है इस तरीके से। तो ये एक स्पीकर टर्मिनल है वन वे का, भी हम यूज़ करेंगे। ये कुछ स्पीकर के फीट्स हैं जो कि हम कैबिनेट के नीचे अपने स्टिक करेंगे ताकि स्पीकर हमारा वाइब्रेट मत करे। और वेबसाइट पर ही इस तरह के एल एन की के नट अवेलेबल हैं जो वुड के लिए स्पेशली बनाए गए हैं। तो इस तरह के नट अगर हम यूज़ करेंगे तो फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आएगी। पोर्ट की भी बहुत ज़रूरत होती है, तो पोर्ट भी वेबसाइट पे अवेलेबल है। सभी का मॉडल नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अलावा एकॉस्टिक फोम भी मैंने मंगाया है जो कि हम स्पीकर के अंदर यूज़ करेंगे ताकि डैम्पेनिंग अच्छे तरीके से हो सके और स्पीकर हमारा वाइब्रेट मत करे। इसी कॉम्बिनेशन के साथ आप 8 इंच का बूफर भी यूज़ कर सकते हैं, बाकी सारी चीज़ें यही रहेंगी। तो ये देखिए 8 इंच का बूफर भी मैंने मंगाया है, इसका वीडियो मैं बाद में बनाऊंगा। इसका मॉडल है D E eight hundred zero one eight ohm का, ये हंड्रेड what का बूफर है। इसका भी बॉक्स अगले वीडियो में मैं आपको बना के दिखा दूंगा। और अगर आप इतना बड़ा Tweeter नहीं यूज करना चाहते हैं तो देखिए एक नियोडाइमियम मैग्नेट में Tweeter है, इसकी परफॉर्मेंस सेम मिलेगी, लेकिन ये लाइट वेट है और इसका रेडियस वगैरह भी थोड़ा कम है। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि जब भी स्पीकर इंक्लोजर हम डिज़ाइन करते हैं तो एक प्रॉपर कैलकुलेशन की ज़रूरत होती है। अगर आप विदाउट कैलकुलेशन के कोई बॉक्स बना के उसमें ऐसे ही सारी चीज़ें लगा देंगे तो आपकी ऑडियो अच्छी नहीं आएगी, क्योंकि इंक्लोजर का डिज़ाइन आपके स्पीकर के जो टी एस पैरामीटर्स होते हैं उस पर डिपेंड करता है। तो टी एस पैरामीटर के बारे में, इंक्लोजर्स के बारे में मैं बहुत लंबी लंबी वीडियोस बना चुका हूं। अगर आप इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो उन वीडियोस को देखिए, आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। फिलहाल में आइए हम इस बूफर को लेते हैं और इसके टी एस पैरामीटर्स को सॉफ्टवेयर में डाल के एक अप्रोप्रिएट Enclosure की डिज़ाइनिंग करते हैं।
इस वूफर का डेटा आप देख रहे हैं V S Q T S Q S Q M S सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई है। और एजे डिज़ाइन सॉफ्टवेयर से कैसे डिज़ाइन करते हैं Enclosure को, ये पहले मैं ही आपको बता चुका हूँ। जब हम ये सारा T S parameters AJ design software में डालते हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही सिंपल सॉफ्टवेयर है, इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। आप जो भी सॉफ्टवेयर अवेलेबल है उसमें डाल सकते हैं, लगभग सभी में रिजल्ट एक ही आता है। और क्यू बी थ्री मैंने क्लिक किया है, उस पर अच्छा रिजल्ट आ रहा था इस स्पीकर का, तो 14.61 लीटर इसका वॉल्यूम आता है। और इसमें सभी ड्राइवर का डिस्प्लेसमेंट, पोर्ट का डिस्प्लेसमेंट, नेटवर्क वगैरह सभी कंपनसेशन किया हुआ है। एजे डिज़ाइनर में जब आप वॉल्यूम कैलकुलेटर खोलेंगे तो आपको लेंथ, विड्थ, हाइट तीनों मिलेगी, उसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो मैंने जब इसको एडजस्ट किया स्पीकर के डायमीटर के हिसाब से, तो मुझे 21 into thirty point two five into twenty three ये वाला मुझे डायमेंशन इंटरनल मिला बॉक्स का, ये इंटरनल है, ध्यान रखिएगा। और मैं यूज़ करूँगा 18 एम एम का MDF बोर्ड, तो इसी के हिसाब से मैं अपने कैलकुलेशंस को चेंज कर लूँगा। जितनी भी थिकनेस आपके बोर्ड की है आप उसी हिसाब से लेंथ विड्थ में ऐड कर सकते हैं। 18 एम एम थिकनेस का MDF बोर्ड मैंने यूज़ किया है एक्सटीरियर ग्रेड का, जो कि काफ़ी स्ट्रांग होता है और इसी वजह से मुझे अंदर ब्रेसिंग यूज़ नहीं करनी पड़ी। अगर आप पतला प्लाईवुड या कुछ भी यूज़ करते हैं तो साइड्स में ब्रेसिंग यूज़ कीजिए, जिससे आपका कैबिनेट स्ट्रांग हो जाएगा। और 18 एम एम का MDF बोर्ड लेने पर इंटरनल डायमेंशन तो वही रहेगा, ध्यान रखिएगा। आप कोई भी विड्थ का MDF या बोर्ड या प्लाईबोर्ड यूज़ कीजिए। आप जानते हैं कि स्पीकर बॉक्स को बनाने के लिए सिक्स पैनल्स की ज़रूरत होती है, फ्रंट, बैक, टॉप, बॉटम और लेफ्ट राइट। तो सारे डायमेंशन मैंने 18 एम एम के हिसाब से दिए हुए हैं। अगर आप 18 एम एम MDF का यूज़ कर रहे हैं तो आप यही डायमेंशन ले सकते हैं। जो भी डायमेंशन आप ले रहे हैं उसको कटिंग करवाने से पहले काफ़ी केयरफुली कैलकुलेशन कीजिएगा, अदरवाइज अदरवाइज़ आपका वुड बेकार हो जाएगा। और इसी डायमेंशन के हिसाब से मैंने अपने पैनल्स कट करवाए हैं। सभी MDF पैनल्स कट के आ चुके हैं और सारे टूल्स भी मैंने ले लिए हैं सैंडिंग वगैरह के लिए, ड्रिलिंग के लिए, और स्क्रू ड्राइवर, नेल्स, हैमर सारी चीज़ें इकट्ठा कर ली हैं। आइए अब कंस्ट्रक्शन की तरफ चलते हैं। पैनल्स को जोड़ने के लिए हम ग्लू और नेल्स दोनों का यूज़ करेंगे। तो फेविकॉल मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पर, और ये फर्स्ट फ्रंट पैनल हमने यहाँ पर लगा दिया, साइड पैनल भी हमने यहाँ पर लगा दिया, अदर साइड पैनल भी हमने लगा दिया। अभी बैक पैनल हम लगाएंगे, लेकिन ग्लू बहुत ही अच्छे तरीके से लगाना है ताकि कोई भी एयर गैप हमारे पास ना रहे। एयर गैप रहने से हमारी आवाज़ डिफॉर्म हो जाएगी, तो बहुत अच्छे तरीके से हमें ग्लूइंग करनी है। बाद में हम इसमें नेल्स भी लगाएंगे स्टील की, ताकि हमारा स्ट्रक्चर और भी स्ट्रांग हो जाए। तो ये हमारा बैक पैनल भी लग गया, टॉप पैनल भी हमारा लग गया है।
और ये नेल्स भी हम लगा देते हैं MDF में, काफ़ी पतली स्टील की नेल्स लगती हैं, जिससे इसका स्ट्रक्चर स्ट्रांग हो जाएगा। और ये देखिए, अंदर से मैं ग्लू लगा देता हूँ अच्छे से फेविकोल की एक पूरी लेयर, ताकि जो भी एयर लीकेज की पॉसिबिलिटी है वो पूरी ख़त्म हो जाए। बहुत अच्छे तरीके से आपको ग्लूइंग करनी है। इसके बाद ये ग्राइंडिंग की वजह से थोड़ा सरफेस इसका रफ हो गया था, तो मैंने ये वुड पुट्टी लगा दी है। अभी देखिए ग्राइंडिंग करने के बाद सरफेस ये अच्छे से निकल आएगी। अभी देखिए इसकी रबिंग हो गई है सैंड पेपर से पतले, तो जो भी अप डाउन्स थे वुड में वो फिल हो गए हैं। आप चाहें तो पेंट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके ऊपर स्टिकर लगाने वाला हूँ विनाइल का। अभी वुड ट्रिमिंग मशीन से थोड़ा सा हम कॉर्नर को राउंड कर लेंगे। आप सैंड पेपर से भी कर सकते हैं, मेरे पास मशीन थी तो मैंने कर लिया है। इससे फिनिशिंग थोड़ी अच्छी आ जाती है। अभी साउंड डैम्पेनिंग के लिए हम एकॉस्टिक फोम का यूज़ करेंगे। कई लोग अंदर फाइबर भी डालते हैं, तो पॉलीफिल भी आप डाल सकते हैं। ग्लास फाइबर का यूज़ कभी मत करें, क्योंकि वो हेल्थ के लिए बहुत ही डेंजरस ही होता है। तो ये देखिए इसमें ग्लू ऑलरेडी लगा हुआ है। इसको आपको साइज़ के अकॉर्डिंग कट करना है और सारे वॉल में स्टिक कर देना है। तो अगर आप एकॉस्टिक फॉर्म का यूज़ करते हैं तो पॉलीफिल कोई कोई ज़रूरत नहीं है। और सारे साइड्स में मैं यूज़ कर रहा हूँ। देखिए बैक साइड का है, ये ऊपर का है हमारा, साइड वॉल्स में लगा दिया। पीछे का एक्स्ट्रा जो भी है कट करके मैंने निकाल लिया। और देख रहे हैं आप अच्छे से एकॉस्टिक फॉर्म लग चुका है हमारा। ये बहुत अच्छे तरीके से ऑडियो को एब्जॉर्ब करेगा, वाइब्रेशन नहीं आएगी। स्टिकर हम लगा लेंगे इसके ऊपर। वुड और फर्नीचर्स के लिए मिलता है। इसका भी लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है, अमेज़न से मैंने मंगाया है। और काफ़ी केयरफुली इसको लगाना पड़ता है, अदरवाइज़ रिंकल्स आ जाएंगे। आप चाहें तो MDF को पेंट भी कर सकते हैं, लेकिन MDF को पेंट करने के लिए पहले प्राइमर लगाना होता है, उसके बाद हमें पेंट लगाना होता है। नेक्स्ट एनक्लोज़र में मैं पेंट करके भी ट्राई करूँगा, देखता हूँ कैसी फिनिशिंग आती है। और ये मैंने फ्रंट स्पीकर का पोर्शन कट कर लिया है, Tweeter का भी पोर्शन कट कर लिया है मैंने। बैक साइड में जो पोर्ट है उसका पोर्शन कट हो गया और बैक साइड के स्पीकर पैनल का भी पोर्शन कट हो चुका है। Tweeter को मैंने पैनल पर रख दिया है और अकॉर्डिंगली होल्ड कर लिया है। केयरफुली कीजिएगा, Tweeter को कोई डैमेज नहीं होना चाहिए। और वुड में काफ़ी आराम से छेद हो जाता है। अब वूफर भी लगा लेते हैं ड्रिल के थ्रू केयरफुली। अलाइनमेंट का बहुत ध्यान रखना है हमें। बैक साइड का स्पीकर पैनल भी हम लगा लेते हैं और इसके बाद हमारा बॉक्स ऑलमोस्ट कंप्लीट है। इसके बाद हम इसमें पोर्ट लगाएंगे। तो पोर्ट को हम हॉट ग्लू से ग्लू करेंगे क्योंकि मेरे पोर्ट की साइज़ थोड़ी सी बड़ी हो गई है।
और आइए अब हम अपना नेटवर्क प्लेट के कनेक्शन वगैरह कर लेते हैं। तो आप जानते हैं कि ये ट्वेल्व डी की एक नेटवर्क प्लेट है, टू वे क्रॉसओवर है, लेकिन जो भी कंपोनेंट लगे हुए हैं उसके हिसाब से उसके अकॉर्डिंगली 4500 हर्ट्ज़ का क्रॉसओवर फ्रीक्वेंसी है इसका, यानी कि 4500 हर्ट्ज़ से नीचे की फ्रीक्वेंसी ये वूफर को देगा और उससे ऊपर की फ्रीक्वेंसी ये Tweeter को देगा। तो हमारे वूफर और Tweeter भी इस तरीके के हैं, जैसे हमारा वूफर जो है वो 8000 तक की फ्रीक्वेंसी ले सकता है, तो उसमें हम 4500 के नीचे की आराम से दे सकते हैं। और Tweeter भी हमारा 1.1 किलो हर्ट्ज से ऊपर की फ्रीक्वेंसी ले सकता है, 30 किलो हर्ट्ज तक, तो उसमें भी हम 4500 हर्ट्ज से ऊपर की फ्रीक्वेंसी दे सकते हैं। और इसका कनेक्शन आप देख रहे हैं कि स्पीकर टर्मिनल से मैच करता है, तो वायर लगाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम स्पीकर टर्मिनल पर इसको सोल्डर कर देंगे। अभी हम वायर यहाँ से लगा लेंगे और वायर में आपको ध्यान रखना है कि कोई कंजूसी नहीं करनी है। काफ़ी थिक कॉपर के वायर आपको यूज़ करने हैं, वरना क्वालिटी डाउन हो जाएगी। मैंने 1.5 पॉइंट mm स्क्वायर के वायर यूज़ किए हैं वूफर के लिए, और Tweeter के लिए थोड़ा पतला यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो भी प्योर कॉपर का होना चाहिए। अभी वायर से स्पीकर के कनेक्शन के लिए मैं स्पेड टर्मिनल का यूज़ करूँगा। इससे फ़ायदा ये होता है कि कभी भी आप स्पीकर को बिना सोल्डर किए हुए निकाल सकते हैं। इस तरीके से सारे टर्मिनल्स हमारे लग चुके हैं और आइए अब हम चलते हैं स्पीकर फिटिंग की तरफ। और सबसे पहले हम लगाएंगे पोर्ट। तो पोर्ट में आप जानते हैं कि होल होता है और इस होल को एक मैंने मेश क्लॉथ से ढक दिया है। अदरवाइज़ क्या होता है कि इसके अंदर कीड़े कॉकरोच वगैरह जाकर अपना घर बना लेते हैं। तो ये काम आप ज़रूर कीजिएगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ हॉट ग्लू गन से क्लॉथ मैंने लगा दिया है। अभी बैक पैनल ये हम फिट कर देते हैं और कॉर्नर पर यहाँ पर आपको फोम लगाना है स्पॉन्जी, ताकि एयर लीक ना हो। मैंने थोड़ा सा हॉट ग्लू लगा दिया है, जिस पे भी आपको रखना है ये स्विच अभी रख दीजिए, क्योंकि बाद में प्रॉब्लम होती है। ये ध्यान आपको रखना है कि कहीं से भी एयर लीकेज के चांसेस ज़्यादा ना हो। और फ्रंट के स्पीकर वगैरह लगाते हैं इसकी स्पेसिफाइड प्लेस पर। ये कट्स मैंने बाद में बनाए थे ताकि ये पार्ट जो है अच्छे से फिट हो जाए। वूफर हमारा आ गया और यहाँ पर अगर आपके पास कोई पतला सिंगल साइडेड फॉर्म हो तो लगा सकते हैं एयर प्रूफिंग के लिए। मेरे पास नहीं था तो मैंने थोड़ा सा ग्लू गन यहाँ पर डाल दिया है ताकि कोई भी एयर हमारा लीक ना हो। दोनों टर्मिनल्स बहुत अच्छे तरीके से लग चुके हैं। अभी ये चार हमारे फॉर्म के पैड हैं जो हम यहाँ पे नीचे लगा देंगे, जिससे कि स्टेबल रहे, वाइब्रेट ना करे। ये वूफर और Tweeter लग चुका है और हमारा स्पीकर अब कंप्लीट हो चुका है चारों तरफ से। आप देख सकते हैं ये साइड इसकी ये है और बैक साइड इसकी ये है। टॉप व्यू कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है स्पीकर का। तो इसी तरीके से हम दोनों स्पीकर बना लेंगे और उसके बाद हम टेस्ट करते हैं कि इसकी ऑडियो क्वालिटी किस तरीके की होती है। अभी हमारा एक पेयर रेडी है और इसको 100 वाट के एम्पलीफायर के साथ आइए टेस्ट करते हैं किस तरीके से काम करता है ये।
तो इसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए ये प्लस में चला गया, बहुत ही सिंपल, और ये माइनस में चला गया।
Kind of glad he didn't pick up.
I kind of just called to hear your voice. I miss you. I've been thinking about you and I've been thinking about our love and how much I miss you. I miss being around you, hearing your laugh and holding your hand. You're doing okay. I wanted to go back to the old days because I miss you. And I just thought of you. The idea of you listening to this, the thought of you on the other side of the line, I can't hang up. I don't want this to end.
Copyright की वजह से बहुत सारे डिफरेंट टाइप के ऑडियो मैं आपको बजा के नहीं दिखा सकता हूँ, लेकिन मैंने इसमें बहुत सारे जेनर के म्यूजिक सुने और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है इसकी। मैं ये तो नहीं कह सकता कि मार्केट में सबसे अच्छा स्पीकर है, लेकिन जो भी हमारा इन्वेस्टमेंट है उसके हिसाब से इसका रिटर्न बहुत ही अच्छा है। बहुत ही बैलेंस्ड क्वालिटी है इसकी और स्पेशली अगर आप LM3886 Amplifier के साथ इसको यूज़ करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। बुक सेल्फ स्पीकर जितने भी मार्केट में अवेलेबल हैं उनको ये अच्छी टक्कर दे सकता है। बेस, ट्रिबल और वोकल बहुत ही बैलेंस्ड है इसमें। और अगर आप एक अच्छी ऑडियो सुनना चाहते हैं, अच्छे रिजोल्यूशन का ऑडियो सुनना चाहते हैं तो इस स्पीकर को ज़रूर आप बनाइए और सुनिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बिल्ड पसंद आया होगा और आप भी इस स्पीकर को बनाएंगे और बताएंगे कि आपको इस स्पीकर की क्वालिटी किस तरीके से लगी। अगर मेरा फाइनल वर्डिक्ट आप स्पीकर के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं इतना ही कहूँगा कि आप इस स्पीकर को आंख मूंद के बना सकते हैं। इसी के साथ फ्रेंड, अगले वीडियो तक के लिए ओके एंड बाय।